प्रोग्राम गुर्मत ग्यान लाइव देविच चरदीकला टाइम टीवी देख रहे समूद रशकांदा मन्दीप सिंग वलों स्वागत है हर अफते दी तरह ऐस हफते भी ग्यानी साहिब सिंग जी शाबाद मारकंडा वाले आप जीनु गुर्मत संबंदी अते गुर्बानी संबंदी सेथ देंगे ग्यानी जी साडे नाल स्टूडियो विच माजूद हन ग्यानी जी फते सांजी करके प्रोग्राम शुरू कर दें हां वाहिग्रू जी का खालसा वाहिग्रू जी की फते पिछले हफ़ते तक ग्यानी जी ने पौड़ी तीरत तप दिया दद्दान दे जो अखरी अर्थन अते व्याकरन दी जो सीज सी ओ दिती ऐस हफ़ते ऐस प्रोग्राम दा आगाज जो अगली पौड़ी है पातालां पाताल लख आगासा आगास तो किती जान दी है ओड़क ओड़क भाल थके वेद कहन एकवात सह सथारां कहन कतिबां असलू एकतात लिखा हुए तालिखी है लिखे हुए बिनास नानक वज्जायाखी है आपे जाने आप गुरु स्वारे सत्संगियों एकी नमबर पौड़ी तीकर असी विचार कीती सी के वाहि गुरु अकाल पुरुख जी वड़ेहन उनादी वड़ेही भी बहुत वड़ी है और इसारा संसार उस्ता कीता होया है तथा उस्ते हुकम तो बिना उस्ते हुकम तो बिना कुछ भी नहीं हो सकता पर जे कोई मनुख एक एंदा गुस्ताखी करदा है के मैं उस पर मातमा दा अंत पा सकता है या मैं दा सकता के ओ कितना बड़ा है ओ मनुख हमाकत कर रहे हैं गुस्ताखी कर रहे हैं गलती कर रहे हैं जे को, नानक जे को आपो जाने, नानक जी फरमान दे ने, जे को अपने आपनू यो प्रक्ट करता है, कि मैं उस परमातमा दे बारे दस सक्दा हां, अग्या गया ना सो है, ओ वाई गुरू दी दर्गा वे जाके सोबा नहीं पाएगा, हुन पाच्छा बाई नंबर पौडी भी फरमान दे ने, परमातमा दी बे अंत रचना दा कौन अंत पा सक्ता है, पातालां पाताल लख आगासां आगास, इस पंकतीनों असी कठे ही पड़ना है, जेडा लख अखर है, ये देली दीपक है, गुर्बानी में कुछ अखर ऐसे होंदे हन, जेडे अग्या ते पिछ हे दो ही पास ही लख दे हैं, जेस पेर अजान आगास होंदे पास ही लख दे हन, फ़ी द्माना दे ऑछन दे भी येज दीपक ये घंदगा, जिस् तरहां दरवाजे दी दी टिता है, एक दीवा बाल के रख दे ओ, वो अंधर भी रोशनी कर दा हैे भार भी भी रोशनी कर इसलिए उसनों देली दीपक के आजन्द है इस पहली पंगती वी जड़ा लख अखर है ये देली दीपक है पाव लखाही पताल हन लखाही अगाश हन ए लख शब्द दोई पासी लगेगा पाताला पाताल लख आगासां आगास तो अर्थ करन वेले इस लख नो दोई पासी वरतना होवेगा के उस वाहिगरू दी बेंत रचना दे अंदर लखाही पताल हन अते लखाही अकाश हन ओड़क ओड़क पाल थके ओड़क दा मतलब अखीर ओड़ा अंत लबदें लबदें पाल के थक गए वेद केहन एकवात सारे वेद रिशी मुनी ते महातमा एक दबान होके केंदे हन ते मन दे हन के सहर सठारा केहन कते बाँ असलू एकतात ये सब नदी लाए एक है पामे इसाई अच्छी मत वारे अते मुस्लमान मत वारे उना दिया कतेबा उस पर मातमा दी बेंतर चनानू अठारा हजार आलमा विच बन दे हन पर केन तो पावे है के किसे ने कितना किहा किसे ने कितना किहा किसे ने लखाँ पताल कहे लखाँ काश कहे किसे ने अठारा हजार आलम कहे पर असलू एकतात असलू दा मतलबे मुड सार्यां दा एक परमातमा है गुर्बानी गुरुजी एसनू आपने टंगनाल समझाओं दे हन के अरबद नरबद तुन्दू कारा तरना गगना हुकमे अपारा ना देन रैन ना चंद ना सूरज सुन समाद लगाएं दा अणिया परमातमा दी बे रचना बे अंत रचना धा कों अंत पाउस पहला अरबद के है अरबद भी गिन्ती दा शब्द है अर्बा सॉल ना अरबद अख्या नहीं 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 अरबद भी नहीं पहाव एस दा अंत पौणा ही बहत मुश्कल है तांते गुरू नांक दे पाथशाव फरमान देने ओड़क ओड़क पाहल थके पाहल दे लेनू से अरी है जिना मतलब है लब लब के उस ताखीर लब लब के थक गए और वेद कहन एक वात सारे वेद एक जबान होके एक अलके रहे हन सहसे अठारां कहन कतेबां असलू एक ताहत इजड़ा असलू अखर है इस ते उचारनू मी समझने ससेदे उंकरनू मी बोलने है परे बोलया किमे जाएगा जबान दी कूंबली नाल असलू एक ताहत असल विच इना सारे अदा मुड एक अकाल पुरुख परमात्मा है पामे इसलाम वाड़या ने अठारां हजार आलम कह देते पामे हिंदू मत वाड़या ने लखां पतालते लखां काश कह देते पर इना सारे अदा करनहार एक अकाल पुरुख परमात्मा है लेखा होए तां लिखी है और सीस अद्धी पंक्तिन उपढ़ के लेखा होए तां लिखी है जेते उस पर मातमा दी बेंत रचना दा लेखा हो सके फिर ता लेखन दा यतन करिये लेखा होए बिनास के देने लेखा कर देयां कर देयां नहीं किता जा सकता, ते जड़ी चीज दा लेखा ना किता जा सकता, ते जड़ी चीज दा लेखा ना किता जा सकता, ते जड़ी चीज दा लेखा ना किता जा सकता, ते जड़ी चीज दा लेखा ना किता जा सकता, ते जड़ी चीज दा लेखा ना किता जा सकता, ते जड़ी क्योंके इस नियमनू पहला अरम विच दस्या सी पर मेनू ए तजर्बा है के विद्यार्थियानू सिरोतियानू पूल जानदा है जैसी नानक वड़ा खांगे ते गलगल तो जाएगी क्योंके थे नानक दा का मुक्ता है एक कवी जी दी मौर छाप है एस लही थे नानक ते थोड़ा रुकुना पवेगा नानक जी फर मौदे हन नानक वड़ा आखी है ओ स्वाह ग्रुवकाल पुरुखनू वड़ा के है जानदा है पर यो आप ही जानदा है के आपे जाने आप ओ कितना वड़ा है यो ही जानदा है गुरु अरजंदेव सचे बात्षा ने सुपनी साहिवित बहुत ही कमाल दी घल कही अख्या जे किसे पुतर नो कोई पुछे दास तेरे पिता दा जनम कदो होया तो से जी कहेगा पिता का जनम के जने पूत सगल परोही अपने सूत सुमत ग्यान ध्यान जिन दे जन दास नाम ते आवें से अख्या कोई पुतर कि में दा सकदा है मेरे पिता दा जनम कदो होया वाही गुरु अकाल परोग साड़ा सारे दा पिता है उस हड़े तो पहला है असी बाद बिच पैदा होया एसलेई गुरु नानुक पात्षादी राये है कि एदे उते अपना समा अजाई नी गोना चाईदा क्यूंकि असी सपर मात मदा अंद पाई नी सकते तो एसानु एहुई कहना ते मनना चाईदा है कि तुमरी गात मेत तुमेही जानी नानक दास सदा कुरवानी गुरु तेग बहादर जी फरमान देने हर की गतना को हुजाने जोगी जती तपी पचहारे अरबो लोग से आने बड़े लोग ठक गए पर उस हरीदी गतनु कोई जान नी सके सबनु एही कहना पया क्यो बेहनत है बेहनत है बेहनत है रोज आप साथ जयार हम इचसी पढ़ दे हाँ चकर चेहन यार भरन जात यार पहत नैन जै रूप रंग यार रेख पेख कोई कहन सकत के अचल मूरत अनभव परकास अमित तोज कहिज जै कोट इंद्र इंद्रावन शाशावन घनिज्य तरिपवन महीप सोर नारे असोर नेत नेत बन तरिन कहत जड़ा नेत शाव संस्कृत है जड़ा अखरी अर्थ है ना इती जिस्ता अंत नहीं पाया जा सकता जंगल ते जंगल विच तिनके जो हम कहादे ओभी कह रहे हैं के परमात्मा बेंत है बेंत है बेंत है नेत नेत बन तरिन कहत तब सर्ब नाम कथे कवन करम नाम बरनत सुमत मुकदी गल गुरू नान पाद साईते फुर स्टाप लोंदे नानक वड़ाया खी ए आपे जानें आप वो आप ही जानदा है क्योंक इतना वड़ा है साधी अलपग जीवां दी बुदी इतना कम नहीं करती इस लगदी पौडी दे नाल ही जो पौडी नंबर तैय है इसे ही पर करनू सद्गुरू हो और खोलन दी किरपा कर देने कने सालाही सालाह एती सुर्थ ना पाईया नदियां अतेवा पमें समुंद न जानिये समुंद शाह सुलतान गिरहा सेती मालधन कीडी तुलना हुमनी जेतिस्मनो नवीसर है पात्साजीदा फुर्माने सालाही उस सालाहन योग परमात्महनू सलोन वाले सलोन देहन उदी वड्याई कर देहन वड्याई करनी चाहीदी है पर वड्याई करन्दा अर्थ ए नहीं के उननुए सोजी प्रापत हो जाए के परमात्मः कितना बड्या है सालाही सालाह एती सुर्त ना पाईया इते सुर्त दा मतलवे सोजी सुर्त दा मतलवे समझ एनी समझ उननू नहीं आयी जेडे उस सालाहन योग परमात्महनू सलोन देने क्यों दस सकन परमातमा कितना वड़ा है हुण इस गुंजलनू पाथषा बड़ी दलील नाल खोल दे हन ते फरमान देने नदियां अत्यवा वा केंदेने छोटे नाले आनू नदियां केंदेने वड़े दरिया मानू एदा तुसी जान देओ के छोटे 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 नाले ररके वड़ियां नदियां बन दियां हन नदियां ररके बहुत वड़े दरियां बन दे हन ते ओ दरियां चल दे चल दे समुंदर वे जा पेंदे हन त्यान देना नाल नाल इस ते सपैलगा मन भी वेखना बिस्राम मर भी त्यान रखना जैसी कठाई पंकतीन पढ़ जावांगे अर्थ नहीं निकलंगे नदियां या तैवा इते रुकना है पमें समुंद हुने थे समुंदे ददेनू से हरी है जिदा मतलब है समुंदर विच नदियां अते नाले चल दे, चल दे, समुंदर विच जा के डिगदे हां ते समुंदर विच डिग के समुंदर द रूप हो जाने पर समुंदर विच डिग के ओए दसन दी समुंद्धा नहीं रख दे के समुंदर कितना बटा है समुंदर ता बढ़ गए पर उनना विच एननी समर्था नहीं क्यों दस सकन समुन्दर कितना बड़ा ऐसी अकट दिल दिती महाराज ने जिसनू शर्दानाल या तीती किश्टी किशन बुद्धी नाजे में मर्जी समझ लो तो आनूए मननना पवेगा के नदिया नाडे समुन्दर विच डिग के समुन्दर दा रूप हो जांदेने पर उए दसन दी योगता समुन्दा नहीं रखते के समुन्दर कितना बड़ा महाराज के ने इससे तना परमातमा दी सिफत सला कर देया ओदे गुणगाइन कर देया ओदिया बड़ियाईया कर देया बड़ियाई करनवाले उदा रूपते पन जांदे पाथसादा फरमान है जिनान विसरे नाम सेकनेहा पेद नजानो मूल साई जेहा एक और जगा फरमान होंदा है हर हर जन दोए एक हैं विब विचार कछना हैं जलते उपज तरंग जयों जल ही बिखै समाहें हरी ते हरी ते जन दोवें एक हन उना विट कोई धुवैत पावनी वखरा पन नहीं पर ओ दोवें एक जगा मिलके एक रूप हो गए हन ए नहीं दस्या जा सकदा के हरी कोण है ते जन कोण है ए नहीं निरना कीता जा सकदा के नदिया नाड़ें दा पाणी केड़ा है ते समुदर दा केड़ा है तो पाथषा ने समझाया साला ही साला है एती सुरुत ना पाईया नदियां अत्यवा, पमें समुन्द ना जानी हैं, समुन्दर विज पैके समुन्दर रूप हो जान देने, पर ए नी जान दे, ए नी दा सकते के समुन्दर कितना उल्जा है, समुन्द शा सुल्टान, गिरहां सेती माल दन, अख्या जे कोई सतना समुन्दर ना शा हो जाए, देखो उने थे समुन्दर ददा मुक्ता है, उते समुन्दे ददेनू सेहरी सी, मैं इसलिए नियम दिन करवा रहे हैं हां, कि गुर्बानी दा पाठ कर देयां, तो हनू ए लगा मातरां दी जान कारी, पाठ करन विच रस पै भेगी, हुने थे समुन्द दददा मुक्ता है, पहुते समुन्दर दी गहल हो रही है, समुन्द शाह सुल्तान, सुल्तान केने बाद्शाणन। जिदा कई समुन्दर द राज हो बे, जमें किसे सम्हें ओँ अंग्डेज़ां दा, लाज बहुत पहला होया सी, लोग केंदे सन अंग्रेज दे राज में सूर्ज नी डूबदा मतलब केंदे तो इसी के बहुत बड़े एरिये ते उना दा हुकम हासल सी महले जे कोई ऐसा सता समुन्दरा दा शाह हो जाए और गिरहां से तीमाल धन ये कोई पहाडां दे टेर दालत दे हूँन hips टेर लैश हुझे हुण डूबदा 2 या ये उना कोई पहाडां दे तेर दालत दे हूंन हो गई के देने कीडी तुलना हुमनी जे तिस मनो न वीसरें आम लोग के नो वीसरें पड़ जा दे ने वीसरें नहीं वीसरें हे अकाल पुरुख जी ओ कीडी पामे अकाल वे छोटी है पर जे उस कीडी दे मनो तसी ना पुलो ता उस सता समुद्रान दे शा उस कीडी दे बराबर भी ने त्यान देन दी लोड़ है गुरुप आजसा ने कितनी कीमती गल के यह असी लोग सारे ही दौड़ दे हाँ दौल दे पिछे तान दे पिछे इतनी जमीन बढ़ा लो इतने मकान बढ़ा लो इतनी आ कोठीया काला ब पर सद्गरू के नहीं पाई ही, जिदे कोड़ परमेश्वर्दी याद है, वो सब तो बड़ा है। मैंनु छोटी जी कटना के देया, बड़ी खुशी उंदी है। संत अतर सिंग्जी मस्तु आने वाले यां दे जनम नगर पिंड चीमा विखे दास पड़दा सी। ताउना दे जीमन उते, जो दो पागां विच संतेजा सिंग्जी डबल एम में ने लिखिया सी। उसी रोज पड़दे सा। उदे विच कटना आई के जदो जार्ज पंच मनु गदी दा तिल्क देना सी। ता सारे तर्मादे लोग उस समाग में शामल होए। सिख भी शामल होए। पर सिखां दी शान बिलकुल नराली सी। संत अतर सिंग्जी महराज ने सला देती। संत अतर सिंग्जी महराज ने सला देती। के अपने जे समाग में शामल होना है। एक हाथी लियाओ। उनु सजाओ। उदे उते पाल की देविच अम्भारी विश्षरी गुरु गुरु गंज साहब जीदा परकाश करो, आपाँ सत्गुरु जीदी छटर छाया हेट शामल हो मांगे, संत महराज नू भेंत की ती पे तुसी ताबया बैठो, कहलेंगे जे पंच सदा हुकम होगा ते मैं ताबया नहीं राजा, ए भूपत सब दिवस चार के जूटे कर दिवाजा, जितनी हजारां दी गिंती भी संगत पिछे सी, उना सारे ने इस पंगती नू पढ़िया, कहने ने जदो पंडाल दे अंदर संत जी पहुंचे है, ता जार्द पंचम जिस्ती गदी निशीनी होनी सी, विदवान या सलाकारसनों पुछिया के ये बाबा जी क्या बोल रहे थे, तो उना ने ट्रांसलेशन करके दस्या के बाबा जी कह रहे थे, के गौड इज ग्रेट किंग, परमेश्वर जिड़ा वड़ा कोई राजा नहीं है, मतलब कहन तो, के जिस मनुख दे हिर्दे ने अद गुला चिड़ी का चुगन, गैन चड़ी बिललाए, खसमें पावे, ओहा चंगी जे करे खुदाए खुदाए खुदाए, अक्सियों प्रीत करे, अक तिड़ा अक डाली बैखाए, खसमें पावे, ओहा चंगा जे करे खुदाए खुदाए, देखनू चिड़ी द तो उना सुल्तानाते बादशाहनानों बड़ा है इस पौड़ी बिच भी महराज समझा रहे है ने कीडी तुलना हो मनी जेतिस मनो नवी सरें हे अकालपुरुख जेत उस कीडी दे मन तो नहीं पुल दे पाव कीडी दे हर देवे तो अड़ी याद है ता उस सतना समुन्दरा दे शा जिनना कोल पहड़ा जिनी दौलत है उस कीडी दे भाबर भी नहीं तो इना दो पौड़ी दे अंदर महराज ने उस वाहिगरु अकाल पुर्ख दी सिफ़सलानू इतना उच्चा दरजा देता है और नाली ये समझा है कि उसी वी शिर्फ सलात करनी ए पर्वादा अंत पौड़ी यतन नहीं करना क्यूंकि उसी अंत पाईथ नहीं सकने जिस तरह एक भूंद समंदर वी चलाकर समंदर ता भन सकती है पर二 समंदर दा अंत नहीं पासकती तो इना दोहाँ पौड़ी अंदर गुर्देव ने सानु सम्झांधी किर्पा कीती है आप सालाही सालाही एती सुर्थ ना पाया नदियां अत्यवा पमें समंद ना जानियें समंद शा सुल्टान गिरहां सेती मालधन कीडी तुलना हुमनी जेतिस मनो ना वीसरें तो इस तरह गुरु किर्पा दे नाल आजसी एना दो पोड़ियां दी विचार कीती है मनो खुशी है के चंगे चंगे पड़े लिखे गुर्मुख और शर्दालू जेड़े जब जी साहिब दा पाड़ चिरां तो कर दे आ रहेने एस टाइम टीवी दे करदी कला दे उद्म नाल उनानू भी जब जी साहिब दे अखरी अर्थां दे नाल पावर थते व्याकरं दी नियमावली समझन नाल अनंद विच वादा होया है और ओ इस उद्मतों लहाले रहेने मैं समझदा हां चरदी कला बाले गुर्मख प्यारे वदाई दे पातर हन जिना ने सिख जगद दे अंदर गुर्बाणी दे अर्थानू समझन समझांदा ए उपराला ए शलगा यो उयतन कीता है गुरू पाच्छा साधी चोड़ी विचे दात पाए असी बाणी प्यारना पड़के अपने जीवन दे अंदेरे राहानू रोशन कर सकी ग्यानी जी ने बड़े प्यारना सानू एस पाड़ी दे अखरी अर्थ अते वियाकरन अर्थ समझाएने हुन समा हो चले एक छोटे जे ब्रेक दा ब्रेक तो बाद असी तो अनू मुड मिलते हैं प्रोग्राम गुर्मत ग्यान लाई वेच सानू हुन इजाज़त देओ